हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कक्षा चौथी हिंदी का पाठ 10 संत रविदास का प्रश्न और अभ्यास तथा भाषा अध्ययन और व्याकरण को देखेंगे। प्रश्न और अभ्यास, जिसमें प्रश्न नंबर पहला है, संत रविदास का जन्म कब और कहाँ हुआ था? इसका उत्तर होगा, संत रविदास का जन्म माघ पूर्णिमा संवत 1433 को बनारस के समीप मड़वाडीह गांव में हुआ था। यहाँ पे था भी लिख लेंगे, था। प्रश्न नंबर दूसरा है, संत रविदास के विचारों से सहमत अन्य संत महात्माओं के नाम लिखो। इसका उत्तर होगा, संत रविदास के विचारों से सहमत अन्य संत महात्मा थे संत कबीर, मीराबाई तथा गुरु नानक देव। प्रश्न नंबर तीसरा, काशी के लोग संत रविदास से क्यों नाराज थे? इसका उत्तर होगा, संत रविदास जात पात तथा ऊंच नीच में विश्वास नहीं रखते थे। उनका मानना था कि समाज में सभी लोग बराबर हैं, इसलिए काशी के लोग संत रविदास से नाराज थे। प्रश्न नंबर चौथा, संत रविदास ने जनता को क्या उपदेश दिए? इसका उत्तर होगा, संत रविदास ने उपदेश दिया कि समाज में कोई छोटा बड़ा नहीं है, सब बराबर हैं। प्रश्न नंबर पांचवा देखते हैं, किस घटना से प्रभावित होकर काशी नरेश संत रविदास की शरण में गए? इसका उत्तर होगा, संत रविदास ने कहा, राजन, जन्म और जाति से कर्म बड़ा है। जो कर्म से ऊंचा है वही वास्तव में ऊंचा है। राजा भी वही महान है जो न्यायकारी है। अन्यायी राजा यदि ऊंचे कुल का भी है तो भी उसे हीन ही समझा जाएगा। यह सब सुनकर काशी नरेश संत रविदास की चरण में गए। प्रश्न नंबर छठवां देखते हैं, किस घटना के कारण हम कह सकते हैं कि संत रविदास के मन में धन के प्रति कोई आकर्षण नहीं था? इसका उत्तर होगा, संत रविदास को एक सिद्ध पुरुष ने मणि देकर यह बताया था कि इस मणि के स्पर्श से लोहे की वस्तु सोने में बदल जाती है। सिद्ध पुरुष जब एक वर्ष बाद आए तो मणि उन्हें वहीं मिली जहां वो रख कर गए थे। संत रविदास ने मणि को हाथ भी नहीं लगाया था।
इस घटना से हम कह सकते हैं कि संत रविदास के मन में धन के प्रति कोई आकर्षण नहीं था। ये था हमारा प्रश्न उत्तर। मैं प्रश्न नंबर छठवां का उत्तर। अब देखते हैं प्रश्न नंबर सातवां। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर के चार चार विकल्पों में से सबसे सही विकल्प चुनकर लिखो। अ नंबर है, रविदास के माता पिता चिंतित रहते थे। इसका उत्तर होगा घ नंबर, क्योंकि वे हरि कीर्तन में घर का काम धाम भूल जाते थे। ब नंबर है, एक न्यायप्रिय राजा को किसी शिकायत पर निर्णय लेते समय। इसका उत्तर ग नंबर होगा, दोनों पक्षों की बात सुनकर निर्णय देना चाहिए। स नंबर है, संत रविदास ने मणि का कोई उपयोग नहीं किया। इसमें होगा उत्तर ग नंबर, क्योंकि धन के प्रति उनकी कोई कामना नहीं थी। द नंबर है प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन से दो कवि एक ही गुरु के शिष्य थे? तो इसका उत्तर होगा क नंबर, रविदास और कबीर। अब भाषा तत्व और व्याकरण देखते हैं। इसमें प्रश्न नंबर पहला है, इन शब्दों को वाक्यों में प्रयोग करके लिखो। शब्द पहला है जात पात। वाक्य प्रयोग, संत रविदास जात पात में विश्वास नहीं रखते थे। दूसरा शब्द है ऊंच नीच। वाक्य प्रयोग होगा, समाज में व्याप्त ऊंच नीच का संत रविदास विरोध करते थे। तीसरा है मानव प्रेम। वाक्य प्रयोग होगा, बड़े लोग हमें मानव प्रेम का पाठ पढ़ाते हैं। चौथा नंबर है साधु संत। वाक्य प्रयोग, श्री राम मंदिर भूमि पूजन में बहुत से साधु संत आए थे। आगे है भूले भटके। वाक्य प्रयोग होगा, हमें भूले भटके लोगों को सही राह दिखाना चाहिए। प्रश्न नंबर दूसरा है, निर्धन दोष या निहधन दोष मिलकर बना है निर्दोष। देखिए यहाँ पे उपसर्ग जो है वो र का बोध करा रहा है, ठीक है, निर्दोष। इसी प्रकार निम्नलिखित शब्दों को तोड़कर लिखो, जैसे कि निर्गुण, निर्भय, निर्मल और निर्दय। तो निर्गुण को कैसे लिखेंगे? निह धन गुण बराबर निर्गुण, निह धन भय बराबर निर्भय, निह धन मल बराबर निर्मल, निह धन दय बराबर निर्दय। प्रश्न नंबर तीसरा है, निम्नलिखित शब्दों के जोड़ों में से सही शब्द चुनकर लिखो। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है सत्संग और यहाँ पे दिया हुआ है सत्संग।
तो इसमें सत्संग सही होगा। निर्वाह निवराह तो इसमें ये वाला निर्वाह सही होगा। रविदास और रविदास रविदास में छोटे ही की मात्रा लगेगा, वी में तो ये वाला सही होगा। चरण और चरण में ये वाला चरण सही होगा। गुरु ये वाला सही होगा और रवि ये वाला सही होगा। फिर प्रश्न नंबर चौथा, कोष्टक में से उचित शब्द चुनकर खाली स्थान भरो। क नंबर है, भगवान इस पापी का उद्धार कीजिए, ये वाला उद्धार होगा। संत रविदास की प्रसिद्धि पूरे भारत में फैली है। लोग रविदास को बहुत बड़ा भक्त समझते थे। राजा ने उन लोगों की बातें बड़ी शांति से सुनी। प्रश्न नंबर पांचवा देखते हैं। व्यापार शब्द में ई की मात्रा लगाने से बना है व्यापारी। नीचे दिए गए शब्दों से इसी प्रकार नए शब्द बनाकर लिखो और वाक्यों में प्रयोग करो। शब्द है व्यवसाय, मेहनत, मजदूर और कारीगर। व्यवसाय धन ई बराबर व्यवसायी। वाक्य प्रयोग, व्यवसायी लोग देश विदेश जाकर व्यवसाय करते हैं। दूसरा है मेहनत धन ई बराबर मेहनती हो जाएगा। वाक्य प्रयोग, मेहनती लोगों को सफलता अवश्य मिलती है। तीसरा है मजदूर धन ई बराबर मजदूरी। रामू मजदूरी करके जीवन यापन करता है। चौथा है कारीगर धन ई बराबर कारीगरी। वाक्य प्रयोग, श्याम की कारीगरी देखकर सभी लोग दंग रह गए। प्रश्न नंबर छठवां है, निम्नलिखित वाक्यों में से संज्ञा पहचानो और उनके प्रकार लिखो। क नंबर, गुरु रविदास के शिष्यों और भक्तों की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ने लगी। उत्तर, इसमें संज्ञा है रविदास, गुरु, शिष्य, भक्त और बढ़ने, जिसमें से व्यक्तिवाचक संज्ञा होगा रविदास, जातिवाचक संज्ञा होगा गुरु, शिष्य और भक्त। व्यक्तिवाचक संज्ञा मतलब यहाँ पे किसी एक व्यक्ति विशेष का बोध होता है, जैसे कि किसी व्यक्ति का नाम, तो यहाँ रविदास है तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा होगा। जातिवाचक संज्ञा में होगा गुरु, शिष्य और भक्त। भाववाचक संज्ञा में होगा बढ़ने। ख नंबर, चित्तौड़ के महाराणा सांगा तथा कई राजाओं ने उनकी शिक्षा को ग्रहण किया। इसमें संज्ञा होगा महाराणा सांगा, राजाओं और शिक्षा ग्रहण। व्यक्तिवाचक संज्ञा होगा महाराणा सांगा, जातिवाचक संज्ञा होगा राजाओं और भाववाचक संज्ञा होगा शिक्षा ग्रहण। ये था हमारा संत रविदास पाठ का प्रश्न अभ्यास तथा भाषा तत्व और व्याकरण। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.